Pratham Tehelka news.
देश और प्रदेश में नशा तस्करी के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। ऐसे में जहाँ पुलिस को अंतर्राज्यीय शातिर तस्करों के गिरोह को पकड़ने में कामयाबी मिली है, वहीं पानीपत पुलिस की सीआईए टीम ने नशे के कारोबार में लिप्त पूर्व विधायक और जेजेपी नेता सतविंदर राणा को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल पानीपत की सीआईए टीम ने उन्हें न्यायालय में पेश कर दो दिन के रिमांड पर लिया है। बता दें कि पानीपत क्राइम ब्रांच की टीम ने करोड़ों रुपए की शराब तस्करी मामले में राजौंद के पूर्व विधायक सत्येंद्र राणा को चंडीगढ़ से गिरफ्तार किया है। इससे पहले भी करोड़ों रुपए की शराब तस्करी के आरोप में पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। दरअसल समालखा के गोडाउन से 2016 से अब तक तीन बार शराब चोरी हो चुकी है। पहले पकड़े गए आरोपियों ने 4500 शराब की पेटी चोरी करने की वारदात को कबूला था। वहीं मामले में जांच करते हुए पानीपत क्राइम ब्रांच ने राजौंद के पूर्व विधायक सत्येंद्र राणा को गिरफ्तार किया है। मामले का खुलासा करते हुए डीएसपी सतीश वत्स ने बताया कि पूर्व विधायक भी शराब के इस गोदाम का पार्टनर रह चुका है। वहीं मामला हाई प्रोफाइल होने की वजह से पुलिस अधिकारी ज्यादा जानकारी मीडिया से साझा नहीं कर पाए।
है अट्ठाईस चार को एक एफआईआर हमारे समालखा थाना में दर्ज हुई थी, जिसमें डीटीसी की तरफ से ईटीओ ने ये एफआईआर दर्ज करवाई थी। उनके एक शराब का गोदाम था समालखा में, उसमें चोरी हुई थी। उसमें पहले ही आपको जैसे मैंने बताया था कि कल छः आदमियों को हम पहले ही गिरफ्तार कर चुके हैं और एक आदमी को सतविंदर राणा को आज हमारी सी आई ए टू की टीम ने गिरफ्तार किया है और ये हमारे डीएसपी क्राइम की अध्यक्षता में ये टीम काम कर रही है। आ, बीती रात उनको चंडीगढ़ से गिरफ्तार किया गया है। आज कोर्ट में उनको पेश करके और पूछताछ के लिए रिमांड पर लिया जाएगा। ये अभी तक जो पता लगा है, ये पार्टनर थे इसमें, जो मेन था इसका, जिसका ये गोदाम था इस पर, उसका उसके पार्टनर ये बताए गए हैं। अभी आगे इन्वेस्टिगेशन में और गहराई से पता लगेगा कि क्या क्या इनका रोल रहा।
क्या कुछ बरामद
कहाँ से गिरफ्तारी हुई सर?
चंडीगढ़ से इनको गिरफ्तार किया, चंडीगढ़ से सेक्टर तीन से गिरफ्तार किया।
हॉस्टल से जहाँ एमएलए हॉस्टल है। वहाँ तो सर बताया जा रहा है कि हॉस्टल में वहाँ किसी को जाने नहीं दिया जा रहा था, फिर ये वहाँ तक कैसे पहुँचे चंडीगढ़ तक?
देखिए, ये ये चीज़ें अब इन्वेस्टिगेशन का पार्ट हैं। आप यहाँ जो पूछेंगे वो मैं इस बात का रिप्लाई आपको नहीं दे पाऊँगा।
सर
मैंने इतना बता दिया कि चंडीगढ़ से इनको गिरफ्तार किया गया।
बता दें कि पूर्व विधायक सत्येंद्र राणा पहले कांग्रेस पार्टी में थे, जिसके बाद उन्होंने जननायक जनता पार्टी का दामन थाम लिया था और सतविंदर राणा कालका से भी दो बार चुनाव लड़ चुके हैं। दरअसल राणा ने 2009 और 2014 में कालका से चुनाव लड़ा था।
राणा कांग्रेस पार्टी में 2007, 2014 में प्रदेश महासचिव भी रह चुके हैं और उन्नीस सौ छियानवे और 2005 में कैथल के राजौंद हलका से कांग्रेस तिवारी से विधायक बने थे। राजौंदा से उन्नीस सौ इक्यानवे और 2000 में भी चुनाव लड़ा था। सतिंदर राणा मूल रूप से कैथल के गाँव राजौंद के रहने वाले हैं और पिछले परिसीमन में राजौंद कलायत हलका में शामिल हो चुका है, जिसके चलते सतविंदर राणा ने 2019 का विधानसभा चुनाव कलायत से जजपा की टिकट पर लड़ा था। बताया जा रहा है कि राणा एक शराब कंपनी की सी एंड एफ चलाता है। सोनीपत और पानीपत घोटाले के आरोपियों ने सतविंदर का नाम लिया। सतविंदर सत्ता में हिस्सेदार रहा, इसलिए कथित तौर पर उसकी कंपनी ने टैक्स नहीं दिया, जिसके चलते वह चंडीगढ़ में मुलाकात के लिए आया था। मुलाकात खत्म होते ही जैसे ही वह बाहर आया, पुलिस ने पूर्व विधायक को दबोच लिया। फिर बाद में कागजी कार्रवाई के लिए एमएलए हॉस्टल का ग्राउंड घटनास्थल दिखा दिया गया। वहीं पूर्व विधायक और सत्तारूढ़ दल से विधायक प्रत्याशी रहे व्यक्ति को पकड़ा गया है। यह कार्रवाई बगैर गृह मंत्री डीजीपी के संज्ञान के नहीं हो सकती। सवाल यही उठता है कि जब तक सत्ता के नेताओं और प्रशासनिक अधिकारियों का आशीर्वाद ना हो, नशे का इतना बड़ा कारोबार संभव ही नहीं है।
ये एक एल वन ए बी का गोदाम था। जेमिनी इसको थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टॉर्टेड है, मीडिया समझ नहीं पाया। एक जेमिनी डिस्टिलरी का ये गोदाम था, प्राइवेट इंडिविजुअल का था, जिस पे इंस्पेक्शन हुई थी और इंस्पेक्शन में कुछ हेर फेर पाया गया था बहुत इनका डब्बों का, कि उन्होंने शराब गलत दिखाई थी। उस पर उनको जुर्माना लगा था करीब दो करोड़ रुपए का, उससे ऊपर का था। और उसमें हमने वो जो है सील किया हुआ था। और वो जो पार्टी थी उनकी अभी गवर्नमेंट से वो चल रही थी करस्पॉन्डेंस के लिए हमें माफ़ किया जाए, और वो माफ़ नहीं हुआ था। तो वो वो गोदाम था। पहली चीज़ तो ये क्लियर कर दें कि कोई ऐसा सरकारी गोदाम नहीं था, वो प्राइवेट इंडिविजुअल की शराब थी जिस पर वो लगा हुआ था, जुर्माना लगा हुआ था। बात नंबर दो, मैं आज से तीन महीने पहले यहाँ आया था। मुझे यहाँ के पता चला कि ऐसा गोदाम है जिस पे हमने जैसे ही पता चला कि चोरी हो रही है, कुछ हो रहा है, हमने एफआईआर कराई और अगले ही दिन मैंने उसका सारा जो सामान है वो अपने यहाँ गोदाम में रखवा लिया और अब उसकी सीआई इंक्वायरी कर रही है। जो वो इंक्वायरी करेगी सामने आ जाएगा।
सर आपने किन लोगों के खिलाफ दर्ज करवाया?
अननोन, हमें तो पता ही नहीं कौन है। तो मुझे तो जैसे ही पता चला मैंने फटाफट सरकार का जो था कि भाई वहाँ पे पड़ी है शराब, हमने सील की और कोई नुकसान ना हो, मैंने उसको वापस लिया।
सर ये जो फोर्टी फाइव पेटी के बताया जा रहा है फोर्टी फाइव हंड्रेड वो एक ही बार में है या बार?
नहीं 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 नहीं, ये 2016 में सील हुई थी और 2020 तक अलग अलग बारी में ये चोरी हुई है और इसकी एफआईआर पहले भी की जा चुकी है। तो ये टोटल अब तक की चोरी है और ये एफआईआर पहले की गई है। उसका क्या हुआ नहीं हुआ मुझे कुछ आइडिया नहीं है। मैं सिर्फ अपने तीन महीने का बता सकता हूँ टेन्योर का कि ये मैंने कार्रवाई की है।
Pratham Tehelka के लिए पानीपत से प्रदीप रेड्डू की रिपोर्ट।